इसका बेनिफिट आपको वहां जाकर बहुत मिलने वाला है। एक तो जॉब ढूंढने में सबसे ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूं कि आप लोग बढ़िया होंगे। आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूं अगर आप AZERBAIJAN जाना चाह रहे हो तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है जिससे आपको वहां पर कोई प्रॉब्लम ना आए, आपको काम भी इजी से मिल जाए, आपकी सेटलमेंट भी अच्छे से हो जाए। तो आज दोस्तों शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। मैं पहले भी AZERBAIJAN पर वीडियो डाल चुका हूं ऑलरेडी, आप इस चैनल पर जाकर देख सकते हो। मैंने उसमें प्रॉपर तरीके से आपको बताया भी AZERBAIJAN का कौन कौन सा वीज़ा टाइप होता है और वहां पर रहकर कितनी देर में पीआर मिल जाती है, कितने पैसे आप कमा सकते हो। तो मैंने ये वीडियो इसलिए बनाई है दोस्तों क्योंकि उस वीडियो के नीचे बहुत सारे सेम कमेंट आते थे भी हम ऑलरेडी AZERBAIJAN में ही हैं मगर हमें काम में बहुत परेशानी हो रही है, हमें काम नहीं मिलता, काम उसी को मिलता है जिसको वहाँ की लैंग्वेज अजरी आती है, तो इससे अच्छा आप AZERBAIJAN में ना आओ। तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर भी एक वीडियो बना दूं भी अगर आप AZERBAIJAN जा रहे हो तो आपने किन किन बातों का ध्यान रखना है और कौन से वीज़ा पर जाकर आपको बेनिफिट मिलेगा। तो अब बात करता हूं भी किस वीज़ा पर AZERBAIJAN आपको जाने में बेनिफिट है। दोस्तों बहुत ज़्यादा पोस्ट डाली जा रही है, बहुत ज़्यादा ऐड दी जा रही है, स्टडी वीज़ा सौ परसेंट लग रहा है, इसमें नो डाउट दोस्तों स्टडी वीज़ा लग भी रहा है, लोग जा भी रहे हैं। ई वीज़ा में काफ़ी एजेंट डील कर रहे हैं, वो भी लग रहा है, वो भी लोग जा रहे हैं। मगर अगर आपने सिर्फ स्टडी के लिए ही जाना है तो आप स्टडी वीज़ा में चले जाओ। अगर आप स्टडी वीज़ा पर जाकर वहाँ वर्क का ढूंढोगे तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आने वाली है, क्योंकि लैंग्वेज की दिक्कत आती है। वहाँ पर अजरी जो लैंग्वेज जानते हैं उनको ही ज़्यादा प्रेफर जॉब की जाती है, वरना आपको जॉब ढूंढने में बहुत दिक्कत मिलेगी। ई वीज़ा वालों के भी साथ यही सेम गेम चल रहा है। तो अगर आपने चाहते हो भी आपको जाते ही आपको अच्छे एक वर्क मिल जाए, अच्छी जॉब मिल जाए, अच्छा काम मिल जाए, तो आपको वर्क परमिट पर जाना है दोस्तों, क्योंकि वर्क परमिट भी ऐसा होता है जो जॉब का कॉन्ट्रैक्ट यहाँ से होकर जाता है वही आपको वहाँ मिलती है। मगर आपने एक बात का यहाँ पर ध्यान रखना है बारीकी से, जिस एजेंट से आप आपका वर्क परमिट अप्लाई कर रहे हो ना, उसे कंफर्म कर लेना भी जो कॉन्ट्रैक्ट जो लेटर जो लिखा हुआ है वही आपको जो वहाँ पर मिलेगी ना। कई बार ऐसा होता है भी वर्क परमिट लेने के लिए, वर्क वीज़ा लेने के लिए जो वर्क परमिट बनता है या कॉन्ट्रैक्ट बनता है वो एक तरह का जाली भी नहीं बोल सकते, मगर वो सिर्फ वीज़ा के ही काम आता है, वो जेन्युइन मतलब आपको वो जॉब नहीं मिलती है। वो भी आपको कंफर्म कर लेना चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसे चले जाओगे वहाँ जाकर आपको जॉब ढूंढने में बहुत परेशानी आएगी, क्योंकि यही दिक्कत है, अजरी लैंग्वेज आपको नहीं आएगी तो आपको जॉब भी ढूंढने में लगा लो आपको फ्री भी रहना पड़ सकता है, काफ़ी परेशानी आती है। वहाँ पर जो लोग ऑलरेडी गए हुए हैं उनके कमेंट आते हैं, उनके मैसेज आते हैं, तभी मैं ये वीडियो आपसे शेयर कर रहा हूँ। अब सवाल ये आता है भी कुछ मेरे भाई ये सोच रहे होंगे भी हमने तो ऑलरेडी स्टडी वीज़ा या ई वीज़ा अप्लाई कर दिया है, एजेंट को पैसे दे दिए हैं, तो अब हम कैसे वर्क वीज़ा में जा सकते हैं, हमारे पैसों का नुकसान हो जाएगा।
तो आपको घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अब आपने एक बेसिक सा काम करना है, वो क्या है, गूगल ट्रांसलेट पर जाना है, वहाँ पर जाकर आपने अजरी लैंग्वेज सीखनी है, जो हम डेली रूटीन में बातें करते हैं, अभी कैसे हो, क्या हाल चाल है, जो भी हम रूटीन में बातें करते हैं वो आप कुछ ही दिनों में सीख जाओगे। इसका बेनिफिट आपको वहाँ जाकर बहुत मिलने वाला है। एक तो जॉब ढूंढने में सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, दूसरा आपको रहने खाने में, आपकी लाइफस्टाइल में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी दोस्तों। तो कुछ दिन ही लगेंगे, जैसे ही आपने अप्लाई कर दी तो आप इधर से तैयारी करना शुरू कर दो, कुछ दिनों में आप सीख जाओगे बेसिक लैंग्वेज, बाकी वहाँ जाकर सीख जाओगे। तो ये थी बेसिक तैयारी जो आपको यहाँ से करके जानी चाहिए दोस्तों। मैंने पहले भी AZERBAIJAN पर एक वीडियो बना चुका हूँ, आपको पता है किस किस वीज़ा के बारे में बताई है मैंने उसमें, तो ये आपके काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ यार लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।